नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एनएचएम द्वारा स्वास्थ्य विभाग में एक बार फिर से Vacancy यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ, सीएचओ कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। दोस्तों, इस भर्ती विज्ञापन में इस पोस्ट का यहाँ पे जो नाम है MLSP यहाँ पे रहने वाला है, means mid level service provider की ये पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। नंबर ऑफ Vacancy यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो बताना चाहता हूँ 1700 से भी ज़्यादा पद इसमें आप पे शामिल किए जा रहे हैं। 1700 से भी ज़्यादा पद इसमें आप पे रहेंगे। Bsc Nursing या फिर Gnm कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा। सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है और एनएचएम स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी के लिए पहले से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप क्लिक करें। एनएचएम स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत हर Vacancy का अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ, ये जो Vacancy है नेशनल हेल्थ मिशन केरला के अंतर्गत यहाँ पे रिलीज़ हुई है और इसके लिए दोस्तों आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। बात कर लेते हैं जो जानकारी आपको टेबल में दी जा रही। तो देखिए टेबल में आपको नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में बताया जा रहा, तो सत्रह सौ उनचास पद इसमें आप पे शामिल किए गए, करीब करीब साढ़े सत्रह सौ पद इसमें आप पे रहने वाले हैं और सभी डिस्ट्रिक्ट्स में ये Vacancy है। आप सभी लोग देख सकते हैं, सभी ज़िलों के बारे में जानकारी आपको दे दी गई है और नंबर ऑफ Vacancy कितनी है सभी ज़िलों में, तो ये भी आपको टेबल में जानकारी प्रोवाइड करा दी गई है। बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की, और क्वालिफिकेशन योग्यता के तौर पे Bsc Nursing वाले सभी कैंडिडेट्स आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत आपको नहीं है Bsc Nursing वाले कैंडिडेट्स को। जो भी कैंडिडेट्स Gnm का डिप्लोमा रखते हैं, आप लोगों को एक साल का अनुभव चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए और ये डेट आपको यहाँ पे बता दी गई। इस डेट तक आप लोगों के पास एक साल तक का अनुभव रहना चाहिए Gnm वाले कैंडिडेट्स के लिए। बढ़ जाते हैं अगली इन्फॉर्मेशन की ओर, एज लिमिट। तो एज लिमिट देखिए 40 साल उम्र यहाँ पे रखी गई और 1 अक्टूबर 2022 इस डेट से एज कैलकुलेट आपकी की जाएगी। इसके बाद मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट, तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये Vacancy है, कॉन्ट्रैक्चुअल ये Vacancy यहाँ पे रहने वाली है। डेट्स ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो देखिए 12 अक्टूबर से आप सभी लोग जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। 12 अक्टूबर 10 बजे से लिंक एक्टिवेट कर दी गई है और 21 अक्टूबर शाम के 5 बजे तक का समय आप लोगों को दिया जा रहा, आप सभी लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी भी बता दी गई है, शुरुआत के 4 महीने जो है आपके ट्रेनिंग पीरियड के हैं, तो सत्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। और इसके बाद दोस्तों सत्रह हज़ार रुपये और एक हज़ार रुपये आप लोगों को सक्सेसफुली जो आपकी ट्रेनिंग है कंप्लीट हो जाने के बाद और ट्रैवलिंग अलाउंस मिला के ये आपको सैलरी दे दी जाएगी। रिपोर्टिंग कहाँ पे करनी होगी? Medical officer of the institute, तो जो भी इंस्टीट्यूट के मेडिकल ऑफिसर्स हैं वहाँ पे जाके आप लोग रिपोर्टिंग करेंगे।
तो दोस्तों देखिए, अप्लाई करने के लिए ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप सभी लोग इसको ओपन कर लें। रिक्रूटमेंट के सेक्शन में आपको जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे आपको इसका नोटिफिकेशन प्रोवाइड करा दिया गया। देखिए लिखा है अप्लाई ऑनलाइन, तो इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा और आप सभी लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए, 21 अक्टूबर शाम के 5 बजे तक का समय ही आप लोगों को दिया जा रहा, आप सभी लोग अप्लाई कर दें। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की, उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी को मिल गया होगा। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, कोई भी अपडेट जानकारी आपसे ना छूटे Vacancy की। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.